गुरु भगवान के शुक्राने हमारा श्रीमद् भगवत गीता का अठारहवां अध्याय चल रहा है। आज हम श्लोक लेंगे तीस, इकतीस और बत्तीस। तो इनको पहले पढ़ लेते हैं। हे पार्थ, जो बुद्धि प्रवृत्ति मार्ग और निवृत्ति मार्ग को, कर्तव्य और अकर्तव्य को, भय और अभय को तथा बंधन और मोक्ष को यथार्थ जानती है, वह बुद्धि सात्विकी है। हे पार्थ, मनुष्य जिस बुद्धि के द्वारा धर्म और अधर्म को, कर्तव्य और अकर्तव्य को यथार्थ नहीं जानता, ठीक से नहीं जानता, वो बुद्धि राजसी है। हे अर्जुन, जो तमोगुण से घिरी हुई बुद्धि अधर्म को भी यह धर्म है, उल्टा अधर्म को भी यह धर्म है ऐसा मान लेती है, तथा इसी प्रकार अन्य संपूर्ण पदार्थों को भी विपरीत मान लेती है, सही को गलत, गलत को सही, वह बुद्धि तामसी है। तो बुद्धि के तीन भेद भगवान ने बताए, सात्विकी बुद्धि, राजसी बुद्धि और तामसी बुद्धि। चलिए इनका हम विवेचन देखते हैं। व्याख्या है स्वामी रामसुखदास जी की गीता साधक संजीवनी से ये व्याख्या है। श्लोक तीस, जो बुद्धि प्रवृत्ति मार्ग और निवृत्ति मार्ग को, कर्तव्य और अकर्तव्य को, भय तथा अभय को तथा बंधन और मोक्ष को यथार्थ जानती है, ठीक ठीक से जानती है, वो बुद्धि सात्विकी है। व्याख्या में कह रहे हैं साधक की दो अवस्थाएं होती हैं, प्रवृत्ति और निवृत्ति। प्रवृत्ति है किसी चीज़ में प्रवृत्त होना, निवृत्ति है किसी चीज़ को छोड़ देना। तो दो अवस्थाएं होती हैं। कभी वह संसार का काम धंधा करता है तो यह प्रवृत्ति अवस्था है, ठीक है ना। संसार का काम धंधा करते हैं हम लोग तो यह हमारी प्रवृत्ति अवस्था होती है। और कभी संसार का काम धंधा छोड़कर एकांत में भजन ध्यान करते हैं, जैसे आप सुबह पाँच बजे उठ गए, मान उदाहरण है, सबके लिए नहीं है, जो लोग करते हैं।
सुबह पाँच बजे आप उठ गए और एकांत में आप भजन करने बैठ गए, माला ले ली और चुपचाप आंख बंद करके भजन कर रहे हैं। ये निवृत्ति अवस्था है, अवस्था है ना, ध्यान दीजिएगा शब्द पर, अवस्था। संसार का काम धंधा कर रहे हैं तो ये प्रवृत्ति अवस्था है। सब काम धंधा छोड़कर अकेले एकांत में बैठ गए, आंख बंद करके माला कर रहे हैं, भगवान का ध्यान कर रहे हैं, भगवान का भजन कर रहे हैं, सत्संग सुन रहे हैं आंख बंद करके, सब तरफ से काम छोड़ करके बिल्कुल एक कमरे में, सुबह सुबह का टाइम है पाँच बजे का, चुपचाप कान में ईयरफोन लगाकर सत्संग सुन रहे हैं, किसी को डिस्टर्ब ना हो। ये हमारी निवृत्ति अवस्था अवस्था है। अब इसका विवेचन देखें हम, प्रवृत्ति और निवृत्ति बात तो है दो। यदि कामना और वासना रहित प्रवृत्ति और निवृत्ति भी यदि अपने सुख आराम आदि के लिए क्यों भजन करने बैठ गए, जैसे मैंने आपको उदाहरण दिया था, कुछ लोगों को समझ में नहीं आया कि क्या कह रहे हैं, माला नहीं करनी चाहिए। मैंने ये कहा कि अभी किसी लड़की की शादी हुई थी और उसने एक हफ्ते बाद मुझे मैसेज किया कि मुझे ये लोग माला नहीं करने दे रहे हैं ससुराल वाले। तो मैंने कहा एक बात बता बेटा, तू शादी करके गई, तू माला करने गई है का उनका उनका घर संभालने गई है? तेरे पति हैं, तेरी सास ससुर हैं, तेरे घर के वहाँ के और लोग हैं, तो सेवा के लिए गई है या माला करने गई है? देखिए हर चीज़ का एक समय होता है, आप गलत मत उठाइएगा। माला तो करनी है, किसको करनी है? जिसके पास समय होता है, जिस जिसकी उम्र होती है, जिसका जिसका जो अब हो। देखिए बात को समझिए ना, पाँच साल हो गए शादी के, घर वालों ने अलाउ कर दिया, हाँ सुबह उठकर तुम माला किया करो, हमें कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, तुम सात बजे से काम में लग जाती हो, बहुत बढ़िया, हमें कोई मतलब नहीं, पाँच बजे सात बजे तक तो माला करती हो, हमें कोई दिक्कत नहीं। बात को समझिएगा ना। अब वो नई बहू गई है, दिन में किसी भी टाइम बैठ गई माला करने, क्यों? काम नहीं करना है घर का, ये पकड़िएगा बात, घर का काम नहीं करना है तो कमरे में जाके माला करने बैठ गई दिन के टाइम में। तो सास ने डांटा ही, तू यहाँ माला करने आई है शादी, और इतना खराब उसने एटमॉस्फेयर कर लिया अपने घर का, घर का एटमॉस्फेयर बिगाड़ कर रख दिया उस लड़की ने और अपना जीवन बिगाड़ लिया है। आज उसकी शादी को तीन साल हो गए, इतना बिगाड़ लिया है उसने अपना जीवन, रोज़ लड़ाइयाँ होती हैं, उसके बच्चा भी हो गया है, सब कुछ, घर में रोज़ लड़ाई होती है उसके। क्या ये सही है? ये बात समझने की है ना, समय को देखते हुए, आयु को देखते हुए, मौके को देखते हुए, है ना, हर चीज़ का एक टाइम होता है। प्रवृत्ति और निवृत्ति दोनों का इसलिए भगवान समझा रहे हैं, दोनों को ठीक से समझो। यदि तुम सुख आराम चाहते हो, माला करने बैठ जाऊं, क्यों सुख आराम मिलेगा, घर का झंझट छूटा।
घर के झंझट से हम छूटे, सुख आराम है माला करने में। तो ये भगवान ने कहा ये, ये प्रवृत्ति जो है और निवृत्ति जो भी कर रहे हैं अपनी कामना वासना से अगर सुख आराम के लिए कर रहे हैं तो ये सब बांधने वाली है, प्रवृत्ति भी और निवृत्ति भी दोनों। तुम घर का काम करते हो सुख आराम के लिए, अपने खाने पीने भोगने के लिए, तुम अपना सुख चाहते हो, तो ये तुम्हारी प्रवृत्ति भी एक तरह से ये बांधने वाली है, बंधन में लाने वाली है, सात्विक बुद्धि नहीं है। ये राजसी और तामसी बुद्धि है। सात्विक बुद्धि वो है जो कामना वासना रहित प्रवृत्ति और निवृत्ति को, प्रवृत्ति भी है, है उसकी, निवृत्ति भी है उसकी, कभी प्रवृत्ति है कभी निवृत्ति है, कामना और वासना रहित और अपने सुख आराम से रहित, तो ये बुद्धि सात्विकी हो गई। गीता भगवान का अगर हम जीवन देखें तो पहले घर का पूरा काम करते थे और दोपहर में बैठते थे सत्संग के लिए, जब उनकी सास वगैरह सब आराम करने चली जाती थी। उनके लिए एक घंटे का टाइम फ्री टाइम मिलता था दोपहर का, उसमें वो सत्संग के लिए बैठ जाते थे, दादा भगवान की वाणी लगा लेते थे। धीरे धीरे एक दो पड़ोसी आने लगे और लोग आने लगे और सत्संग होने लगा। ये दोपहर को करते थे वो, पूरा सुबह का टाइम शाम का टाइम पूरा घर की सेवा में रहते थे। गीता भगवान का आदर्श है हमारे गुरु का। गुरु के जीवन को देख करके गुरु के ज्ञान पे यकीन हुआ है। गुरु का जीवन देखो, खाली ज्ञान सुनोगे तो आपको लगेगा ज्ञान में तो वो बातें आती हैं जो निवृत्ति मार्ग की हैं। राग से छूट करके, राग है आसक्ति है हमारी, उससे छूट करके जब हम भगवान का भजन करते हैं तभी तो मुक्ति होगी। राग मन में रखकर, प्रवृत्ति को मन में रखकर हम भगवान का भजन करें तो उससे मुक्ति कैसे होगी? बंधन तो है ना, राग ही तो बंधन है। और राग हम मन में रखे बैठे हैं, चाहे वो निवृत्ति मार्ग हो चाहे प्रवृत्ति मार्ग हो। निवृत्ति में हम राग रखे बैठे हैं, क्यों? सुख आराम मिलता है, बड़ा आराम मिलता है, चुपचाप बैठ जाओ, अपना भजन करते रहो, कोई छेड़ने वाला नहीं, कुछ कहने वाला नहीं, अपने आप करो काम अपना, हम भजन, पता है हमारा एक घंटे का भजन का टाइम है, तुमने वो टाइम निकाला जो मैक्सिमम काम का टाइम होता है, तुम्हें तो मुक्ति नहीं मिलेगी। तुम्हारा राग, तुम्हारा सुख आराम की भावना है निवृत्ति मार्ग में। ये बात बहुत समझने की है। चलिए इसको पढ़ देता हूँ मैं, इसमें दूसरी तरह से लैंग्वेज डिफरेंट है थोड़ा, देखिए समझने की कोशिश कीजिएगा। वास्तव में गहरी दृष्टि से देखा जाए तो कामना वासना रहित प्रवृत्ति, कामना वासना रहित प्रवृत्ति और निवृत्ति भी सुख अपने सुख आराम आदि के लिए की जाएं तो वे दोनों ही प्रवृत्ति हैं, क्योंकि वे दोनों ही बांधने वाली हैं। अपने सुख आराम के लिए निवृत्ति और प्रवृत्ति दोनों की जाएं तो ये बांधने वाली हैं, अर्थात उनसे अपना व्यक्तित्व नहीं मिटता, मैंपन नहीं मिटता, मैं बनी रहती है। और जब तक मैं है तो बंधन है, मुक्ति नहीं है। परंतु यदि कामना वासना रहित प्रवृत्ति और निवृत्ति दोनों केवल दूसरों के सुख आराम और हित के लिए, दूसरों के सुख आराम और हित के लिए, हम प्रवृत्ति किस लिए है हमारी? दूसरों के सुख आराम और हित के लिए। निवृत्ति जो हमारी है वो हमारी दूसरों के सुख आराम और हित के लिए है। हम जो भजन करते हैं सबको सुख मिले, सबको आराम मिले, सबका हित हो, इस भाव से अकेले में बैठते हैं। हमारा भाव सबके हित का है। तो वे दोनों ही निवृत्ति हैं। प्रवृत्ति में आप हैं चाहे निवृत्ति में हैं, दोनों निवृत्ति हैं, अर्थात मोक्ष को देने वाली हैं। हमें अपने सुख आराम मान बढ़ाई कुछ नहीं चाहिए। हमें दूसरों का सुख आराम हित मान बढ़ाई सब दूसरों को मिले, सबका हित हो, ये भावना है। ये सात्विकी बुद्धि है, क्योंकि इन दोनों से ही अपना व्यक्तित्व तो नहीं रहता। निवृत्ति प्रवृत्ति सबके हित के लिए हो गई तो अपना मैं नहीं रहता वहाँ, मुझे क्या मिलेगा, मेरा सुख आराम, ये सब नहीं रहता, तो अपना व्यक्तित्व नहीं रहता। व्यक्तित्व ही बांधने वाला है मैं। मैं मैं ही खुद पर्दा बना था, मुझे मालूम न था। मेरी चाह मुझे बर्बाद करेगी, मुझे मालूम न था। मेरी मैं मुझे बंधन में डालेगी, मुझे मालूम न था। एक ये हमारे संतों ने ये लाइनें बोली हैं। स्वामी रामतीर्थ बहुत कहते थे, तू को इतना मिटा के तू न रहे और तुझ में दोई की बू न रहे। तू को मैं, मैं को इतना मिटा, मिटा दे अपनी हस्ती को अगर तू मर्तबा चाहे। अगर राइज करना चाहते हो, भगवान तक पहुंचना चाहते हो, तो अपनी मैं को, अपने अहंकार को मिटा दो। तू को इतना मिटा के तू ना रहे, तुम जो तुम बने बैठे हो ना, तुम इतना मिटा दो कि तुम ही ना रहो, और तुझ में दुई की और दूसरा कोई है ये बू ना रहे, बदबू ना रहे। प्रवृत्ति तो की जाए प्राणी मात्र की सेवा के लिए। हमारी जो प्रवृत्ति है, काम धंधा जो हम करते हैं, वो सबकी सेवा के लिए। और निवृत्ति की जाए परम विश्राम अर्थात स्वरूप स्थिति के लिए। और निवृत्ति करने जब बैठें, जब बिल्कुल एकांत का समय हो, हमारी ज़रूरत किसी को नहीं है, सब लोग या तो सोए हैं या कुछ कर रहे हैं, हम बिल्कुल एकांत में हैं, अकेले हैं, अब आप बैठ जाओ, अब आप स्वयं में आ जाओ, मैं आत्मा हूँ, शरीर नहीं हूँ, अपने को भगवान से मिलाकर एक कर दो, हे नाथ मैं आपका हूँ, आप मेरे हैं।
ये निवृत्ति मार्ग हो गया, इस स्वरूप स्थिति के लिए हो गया, इसमें मैं नहीं रही, तो ये मोक्ष का हेतु हो गया, मुक्ति का हेतु हो गया। दूसरा कहा कर्तव्य अकर्तव्य को जो बुद्धि कर्तव्य अकर्तव्य को ठीक ठीक समझती है वो सात्विकी है। कर्तव्य कर्तव्य क्या है? शास्त्र वर्ण आश्रम की मर्यादा के अनुसार जो काम किया जाता है वो तो कर्तव्य है। शास्त्र अपना वर्ण, हम ब्राह्मण हैं, क्षत्रिय, वैश्य हैं, शूद्र हैं। आश्रम, हम ब्रह्मचारी हैं, गृहस्थी हैं, वानप्रस्थी हैं, संन्यासी हैं। इनकी मर्यादा के अनुसार जब हम काम करते हैं तो वो कर्तव्य है। और शास्त्र आदि की मर्यादा से विरुद्ध जब हम उल्टा काम करते हैं तो वो अकर्तव्य है, नहीं करने चाहिए। जिनको हम कर सकते हैं, जिनको ज़रूर करना चाहिए और जिनको करने से जीव जीव का कल्याण होता है वो कर्तव्य कहलाते हैं। जिनको हमें नहीं करना चाहिए, जिससे जीव का बंधन होता है, वो अकर्तव्य कहलाते हैं। मोह रखकर, इच्छा रख के, अहंकार रख के अपने सुख आराम के लिए अगर हम काम करते हैं तो ये बंधन कारक हैं, अकर्तव्य हैं। भय और अभय को ठीक से जानती है जो बुद्धि, जिस काम से हमारा भी और दुनिया का भी अनिष्ट होने की संभावना हो, उस काम को करने में भय होना चाहिए। जो बुद्धि जानती है कि गलत काम है, इसको नहीं करना है, उसको डर लगता है, वो बुद्धि सात्विकी है। भय भी अच्छा है। एक सीमा में, एक एक क्षेत्र में अगर आप देखें तो भय भी अच्छा है। भय के कारण आदमी गलत काम नहीं करता है, ये अच्छा भय हुआ। भगवान ने कहा मेरा भक्त सदा निर्भय होता है। क्यों? क्योंकि उसको मालूम है कि गलत काम करेगा ही नहीं, वो सही काम करेगा, अच्छा काम करेगा, जो काम भगवान की तरफ ले जाए वो काम करेगा, इसलिए वो निर्भय रहता है। उसकी बुद्धि सात्विकी होती है। हम लोग जानते हैं हम कुछ गड़बड़ कर रहे हैं, गलत काम कर रहे हैं। जैसे मानो दुकानदार है, कुछ गड़बड़ी करता है, माल तोलने में थोड़ा सा, जैसे मान लीजिए एक, एक किलो तोलना है तो आपका ध्यान कहीं और है, उसने 990 ग्राम तोल करके दे दिया आपको पैकेट। अब 10 ग्राम की चालाकी कर गया, 10 ग्राम में क्या हो जाएगा? पर वही है ना, क्या कहा जाए, पैसा देने में, चेंज देने में, मान लीजिए कुछ चेंज ऐसी बनती है जो मान लीजिए ऐसा व्यक्ति है जो गिन नहीं पा रहा ठीक से नोटों को और पैसों को, उठाकर वो ऐसा बना करके पकड़ा दिया, वो बेचारा लेके चला गया, उसने 20 रुपये कम दे दिए।
ये सब क्या है ना, जो सात्विकी बुद्धि वाला है वो ये सब काम कभी नहीं करता। कर्तव्य को जानता है, अकर्तव्य को कभी नहीं करता। उसको भय होता है गलत काम करने में। ये बुद्धि सात्विकी है। और जिस कर्म को करने से परिणाम में अपना और दुनिया का हित होता हो, वो कर्म अभय देने वाला है, अभय करने वाला है, निर्भयता प्रदान करने वाला है। उस काम को वो करता है, वो बुद्धि सात्विकी है। जो काम सबका भला करने वाला हो। मनुष्य जब करने लायक काम से हटकर अकार्य में प्रवृत्त होता है, तब उसके मन में अपनी मान बढ़ाई की हानि और निंदा अपमान होने की आशंका से भय पैदा होता है। मैंने ये गलत काम किया, अब मेरी निंदा ना हो जाए, उसको भय होता है अंदर में। ये सात्विकी बुद्धि का काम है भय लाना। गलत काम करा, अब डर लग रहा है, आगे से कभी नहीं करूँगा भगवान। क्षमा माँगता है भगवान से कि भगवान जी मैं आगे से ये काम कभी नहीं करूँगा। जो अपनी मर्यादा से कभी विचलित नहीं होता, अपने मन से किसी का अनिष्ट नहीं चाहता और केवल परमात्मा में ही लगा रहता है, उसके मन में सदा अभय बना रहता है। बाहर तो हाथ काम में है, जैसे तुलाधार वैश्य का उदाहरण आता है। दुकानदार थे, तेल का काम करते थे, सही तेल, बिल्कुल शुद्ध पवित्र तेल, कोई मिलावट नहीं, बिल्कुल सही माप नाप कर ठीक देना, सही पैसे लेना, उनका पूरा आचरण शुद्ध था, तो उनका नाम कर्मयोगियों में आता है, तुलाधार वैश्य। ऐसे लोगों के मन में भय होता ही नहीं कभी, सदा निर्भय रहते हैं। और ऐसा जो अभय पद है ये मुक्ति प्राप्त करा देता है, भगवान की प्राप्ति करा देता है, क्योंकि उनके अंदर में पूरा संतोष रहता है, मैंने कभी गलत काम नहीं किया और कभी गलती से हो भी गया तो मैंने क्षमा मांग ली और आगे बढ़ गए। अब जो बुद्धि मोक्ष को और बंधन को ठीक-ठीक जानती है, व्याख्या में कहते हैं, बाहर से तो यज्ञ दान तीर्थ व्रत सब करे, परंतु भीतर से असत जड़ नाशवान पदार्थों और स्वर्ग की इच्छा हो। बाहर से तो अच्छे काम करता है और अंदर से उसे दुनिया की पूरी चाहना है, सब, सब चाहता है अंदर में, भोग ऐश्वर्य सुख आराम सब चाहिए उसे।
तो उसके लिए ये सब कर्म बंधन कारक हो जाते हैं। ये जो बुद्धि बंधन को और मोक्ष को ठीक ठीक जानती है, है ना, तो बंधन को भी जानती है कि अगर मैं बाहर से यज्ञ, तप, दान इत्यादि व्रत वगैरह करूँगा और अंदर में मुझे जड़ और नाशवान पदार्थों की इच्छा रहेगी, स्वर्ग की प्राप्ति की इच्छा रहेगी, तो ये मेरे कर्म हैं, ये सब बंधन कारक हो जाएंगे। वो जानता है। केवल परमात्मा से ही संबंध रखना, परमात्मा के सिवाय कभी किसी अवस्था में असत संसार के साथ लेश मात्र भी संबंध न रखना, ये मोक्षदायक है। तो ये बुद्धि मोक्ष को जानती है कि मैं, मेरा संबंध केवल परमात्मा से, संसार के सुख आराम से नहीं, मैं तो सेवा करता हूँ। कर्मयोग का आचरण सारे कर्म का फल भगवान को अर्पित कर देना है। हे नाथ, मैं तो आपका संसार है, आपके संसार में आपकी सेवा करता हूँ, आपके जनों की सेवा करता हूँ, आपका दिया प्रसाद पाता हूँ, मुझे अपने लिए कुछ नहीं चाहिए। ये शरीर मिला है संसार से, इससे सेवा होती है। मैं आपका हूँ, मेरा मन आप में रहे, मैं आप में लगूं, मैं आपका हूँ। जो भी संबंध मानते हैं भगवान से, वो संबंध उसका पक्का रहता है। कोई कहता है मैं भगवान का बेटा हूँ, तो हर समय वो याद रखता है मैं भगवान का बेटा हूँ और भगवान मेरे माता-पिता हैं। सांसारिक वस्तुओं की कामना से बंधन होता है और परमात्मा के सिवाय किसी वस्तु, व्यक्ति, घटना, परिस्थिति, देश, काल आदि की कामना न होने से मुक्ति होती है। किसी भी वस्तु, व्यक्ति, घटना, परिस्थिति, देश, काल आदि की कामना न होने से, अब हम जहाँ रहते हैं, जिस शहर में, काश हम बड़े शहर में, दिल्ली में होते, बम्बई में होते, तो ये कामना जो है हमें बंधन में ले जाएगी। अगले जन्म में हम बड़े शहर में पैदा होंगे। अब क्या बन के पैदा होंगे ये तो कर्मानुसार है। चूहा, बिल्ली, कुत्ता, कुछ भी वहाँ पैदा हो सकते हैं। बड़ा शहर तो मिल जाएगा, पर कर्म कैसे हैं उसके अनुसार मिलेगा। तो जो कामना नहीं रखता कोई भी, संकल्प विकल्प का त्यागी ही सच्चा सन्यासी है। कोई संकल्प विकल्प नहीं, हे नाथ मैं आपका हूँ, आप मेरे हैं, मुक्ति, उसकी मुक्ति हो जाती। यदि मन में कामना है तो वस्तु पास में हो तो बंधन, और पास में न हो तो बंधन। कामना है अगर तो बंधन। यदि मन में कामना नहीं है तो वस्तु पास में हो तो मुक्ति, पास में न हो तो मुक्ति। मेन बात है कामना और राग, ये बांधने वाले हैं। इच्छा और राग, अटैचमेंट, ये हमको दुनिया से बांधने वाले हैं। हमारा अटैचमेंट भगवान से, हमें कामना भगवान की, दुनिया का सब काम करो आप मुक्त हो। कर्मयोग का आचरण यही है, दुनिया के सारे काम करता है, सेवा हो रही है।
पर मैं भगवान का हूँ, भगवान मेरे हैं। ठीक ठीक बात को हम पकड़ लें तो दुनिया में रहते हुए हम मुक्त हैं। ये बुद्धि, भगवान ने बुद्धि योग दिया है ना अर्जुन को, बुद्धि योग है मुक्ति के लिए। जिसके साथ वास्तव में हमारा संबंध नहीं है उस संसार के साथ संबंध न मानना, और जिनके साथ हमारा स्वतः सिद्ध संबंध है ऐसे परमात्मा को तत्व से ठीक ठीक जानना। सर्वत्र भगवान है, मैं भगवान का अंश हूँ, मैं भगवान का हूँ, भगवान मेरे हैं। यह, यह सात्विकी बुद्धि के द्वारा वास्तविक तत्व को ठीक ठीक जानना है और वो परमात्मा को प्राप्त होता है। ठीक है ना, ये हुई सात्विकी बुद्धि। अब राजसी बुद्धि। देखिए, राजसी बुद्धि के लिए धर्म और अधर्म को जानना जरूरी है। धर्म और अधर्म, कर्तव्य और अकर्तव्य को ठीक ठीक जानने से सात्विकी बुद्धि होती है, और इनको जो ठीक से नहीं जानता वो राजसी बुद्धि होती है। धर्म क्या है? जैसे हमारा, हम लोग गृहस्थ में रहते हैं, अपने माता पिता बड़े बूढ़ों की सेवा करने में, दूसरों को सुख पहुंचाने में, दूसरों का हित करने की चेष्टा में अपने तन मन धन योग्यता पद अधिकार सामर्थ्य आदि को लगा देना धर्म है। ऐसे ही कुआं बावड़ी खुदवाना, धर्मशाला औषधालय बनवाना, प्याऊ सदावर्त चलाना, देश ग्राम मोहल्ले के अनाथ तथा गरीब बालकों की और समाज की उन्नति के लिए अपनी कहलाने वाली चीज़ों को आवश्यकता अनुसार उनकी समझकर निष्काम भाव से उदारतापूर्वक खर्च करना धर्म है। इन सब के लिए सुख देने का जो भाव है उसके लिए खर्च करना धर्म है। इसके विपरीत उल्टा धर्म और अधर्म, धर्म तो ये था और अधर्म क्या है? अपने स्वार्थ, सुख और आराम के लिए दूसरों की धन संपत्ति, हक, पद, अधिकार छीनना, दूसरों का अपकार करना, बुरा कर देना, अहित करना, हत्या आदि करा देना, अपने तन मन धन योग्यता पद अधिकार आदि के द्वारा दूसरों को दुख देना, ये सब अधर्म है। तो जो बुद्धि धर्म और अधर्म को ठीक ठीक नहीं समझती वो बुद्धि राजसी है, बंधन कारक है, बंधन में ले जाने वाली है, जन्म मरण में जाएगा। कर्तव्य पालन को न करना।
ये अकर्तव्य के अंतर्गत आया। न करने लायक काम को करते हैं, ये सब अकर्तव्य हैं। भिक्षा मांगना, यज्ञ, विवाह आदि कराना और उनमें दान दक्षिणा लेना, ये कर्म ब्राह्मण के लिए तो कर्तव्य हैं, लेकिन क्षत्रिय वैश्य शूद्र के लिए अकर्तव्य हैं। हमें अपना कर्तव्य पता होना चाहिए। पहले जैसे बताया कि माता पिता की सेवा करना, बड़े बूढ़ों की सेवा करना, दूसरों को सुख पहुंचाने में, दूसरों का हित करने की चेष्टा में अपने तन मन धन, योग्यता, पद, अधिकार, सामर्थ्य आदि को लगा देना, ये सब धर्म है, ये सबके लिए है। सत्संगियों में भी अच्छा तुम्हारी लड़की भी शादी के लायक है, फलाना लड़का शादी के लायक है, दोनों की शादी करा दी, अब दोनों में बनती नहीं है, तो ये अधर्म हो गया हमारे लिए। हम कौन होते हैं शादी कराने वाले? भैया शादी डॉट कॉम है और पता नहीं क्या क्या है, वहाँ शादी कराओ अपनी, या, या ब्राह्मण वगैरह से कहो, पंडित से कहो, भाई इस मोहल्ले में कोई लड़का हो अच्छा, कोई लड़की हो अच्छी, इस तरह करके विवाह इत्यादि। तो ब्राह्मणों का काम है, पंडितों का काम है ये सब कराना, ब्राह्मणों का काम है, हमारा काम नहीं है। कोई भी शादी जो कराता है, आपने देखा होगा, वो फंसी जाता है। सब सुना, लड़के वाले तो सुनाते हैं, लड़की वाले तो सुनाते हैं, कान पकड़ता है, भैया मेरे से बड़ी गलती हो गई। ये सब अधर्म है हमारे लिए। ब्राह्मण के लिए तो कर्तव्य है, हमारे लिए नहीं है। इस प्रकार शास्त्रों ने जिन जिन वर्ण और आश्रम के लिए जो जो कर्म बनाए हैं, वे उन उनके लिए कर्तव्य हैं, और जिनके लिए निषेध किया है उनके लिए सब अकर्तव्य हैं। तो जो बुद्धि धर्म और अधर्म को, कर्तव्य और अकर्तव्य को ठीक तरह से नहीं जानती, वो बुद्धि राजसी है। नौकरी करते हैं, ईमानदारी से करना चाहिए, अपना पूरा समय देना, कार्य को सुचारू रूप से करना, जिस तरह से मालिक का हित हो ऐसा काम करना, ये सब कर्मचारियों के लिए कर्तव्य हैं। अपने सुख और स्वार्थ और आराम के लिए उसमें फंसकर कार्य पूरा ठीक से न करना, समय न लगाना, कार्य को तत्परता से न करना, थोड़ी सी घूस मिलने से मालिक का नुकसान कर देना, दस पाँच रुपयों के लिए मालिक का अहित कर देना, ये सब अकर्तव्य है। ये सब नरक में ले जाने वाले हैं। तो जहाँ भी कोई नौकरी करते हैं, वफादारी से करें, लॉयल्टी, इंटेग्रिटी, ये कर्तव्य है। राग होने से राजसी बुद्धि में स्वार्थ, पक्षपात, विषमता आदि दोष आ जाते हैं। इन दोषों के रहते हुए बुद्धि धर्म अधर्म, कार्य अकार्य, भय अभय, बंध मोक्ष आदि के वास्तविक तत्व को ठीक ठीक नहीं जान पाती। किस वर्ण आश्रम के लिए कौन सी परिस्थिति में कौन सा धर्म कहा जाता है, कौन सा अधर्म कहा जाता है, इस बात को ठीक ठीक नहीं जानती। किस काम को करने से भय होता है, किस काम से अभय होता है, वो ठीक नहीं जानती। ये सब बुद्धि राजसी है।
तो साधक को सात्विकी बुद्धि से काम करना चाहिए। सर्व के हित की भावना सात्विकी बुद्धि में होती है। अपने सुख की भावना, कर्तव्य कर्तव्य का ज्ञान न होना, धर्म अधर्म को न पहचानना, ये सब राजसी बुद्धि में होता है। अब तामसी बुद्धि क्या है? संपूर्ण चीजों को उल्टा ही मान लेती है, सब उल्टा पुल्टा। ईश्वर की निंदा करना, शास्त्र, वर्ण, आश्रम तथा लोक मर्यादा के विपरीत काम करना, उल्टा काम करता है। राजसी बुद्धि मतलब ठीक ठीक नहीं जानता तो बेचारे का उतना दोष नहीं है, लेकिन फिर भी क्योंकि गलत काम कर रहा है तो बंधन हो जाएगा, जन्म मरण का चक्कर हो जाएगा। तामसी बुद्धि वाला तो करता ही उल्टा काम है। माता पिता के साथ अच्छा व्यवहार न करना, संत महात्मा गुरु आचार्य आदि का अपमान करना, झूठ कपट बेईमानी जालसाजी, गलत भोजन और शास्त्र निषिद्ध पाप कर्मों को धर्म मानना, ये सब अधर्म को धर्म मानना, ये तामसी बुद्धि है। अपने शास्त्र वर्ण आश्रम की मर्यादा में न चलना, माता पिता की आज्ञा का पालन न करना, तन मन धन से सेवा न करना, महात्माओं के उपदेश अनुसार न चलना, जीवन न बनाना, ये सब तामसी बुद्धि है। धर्म को अधर्म मान लेता है। जो कायदे वाले काम हैं, धर्म हैं, उनको न करके अपने मन के अनुसार अपना ही धर्म बना लेता है, उल्ट पुलट चलता है, ये उल्टा काम। शरीर को ही मैं मानता है वो, आत्मा भगवान को तो जानता ही नहीं। जगत को सच्चा मानता है, दूसरों को नीचा मानता है, अपने को बड़ा बढ़िया समझता है। मेरे ज्यादा है, पैसा दूसरे को कैसे ज्यादा मिल गया, भगवान क्या नाइंसाफी है, उल्टी पुल्टी बात करता है। ये सब तामसी बुद्धि है। तो गुरु भगवान के शुक्राने हैं। आज का जो श्लोक था, हे पार्थ, जो बुद्धि प्रवृत्ति मार्ग और निवृत्ति मार्ग को, कर्तव्य और अकर्तव्य को, भय और अभय को तथा बंधन और मोक्ष को यथार्थ जानती है, ठीक ठीक जानती है, बुद्धि सात्विकी है। मनुष्य जिस बुद्धि के द्वारा धर्म और अधर्म को तथा कर्तव्य अकर्तव्य को ठीक नहीं जानता है ना, ठीक से नहीं जानता, वो बुद्धि राजसी है। उसे पता नहीं होता, बहक जाता है, भटक जाता है। लेकिन तमोगुण से घिरी हुई बुद्धि तो जानती है कि ये अधर्म है, उसको ही धर्म मान लेती है। गलत, उल्टा, माता पिता की सेवा नहीं करेंगे, ऐसे हैं वैसे हैं, ये हैं वो ना, उल्टा उल्टा सब चीज। इस प्रकार पूर्ण पदार्थों को विपरीत मान लेती है, वो बुद्धि तामसी है। गुरु भगवान के शुक्राने हैं। ये बुद्धि के तीन भेद भगवान ने बताए हैं। गुरु भगवान के शुक्राने।